Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इस वीडियो में कक्षा सात की कार्यपुस्तिका, जिसमें पाठ आधारित कार्यपत्रक हैं। इसमें आज हम करेंगे पाठ दो राजधर्म। इसमें टोटल पांच कार्यपत्रक दिए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम कार्यपत्रक एक से शुरू करते हैं। तो साथियों, इसमें कार्यपत्रक एक में सबसे पहले इसमें अनुच्छेद दिया गया है जो कि पाठ से ही लिया गया है। तो पहले हम अनुच्छेद को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। बोधिसत्व ने फिर पके गोदे दिए। राजा को वे गोदे बड़े कड़वे लगे। राजा ने गोदे थूक दिए और कहा, भंते ये बड़े कड़वे हैं। महापुण्य राजा अवश्य अधार्मिक और अन्यायी होगा। राजा के अधार्मिक और अन्यायी होने पर जंगल के फल फूल तथा सभी वस्तुएं नीरस और कड़वी हो जाती हैं, स्वाद रहित हो जाती हैं। यही नहीं, सारा राष्ट्र ओज रहित हो जाता है। राजा के और जिज्ञासा करने पर बोधिसत्व ने कहा, गायों के नदी तैरते समय बैल नेता यदि टेढ़ा हो जाता है तो नेता के टेढ़े हो जाने के कारण सभी गायें टेढ़ी जाती हैं और मार्ग से भटक जाती हैं। इसी प्रकार मनुष्यों में भी जो श्रेष्ठ होता है वह नेता माना जाता है। यदि वह टेढ़े मार्ग से जाता है, अधर्म करता है, तो सारी प्रजा कुमार्ग पर चलती है और अधर्म करने लगती है। इसके बाद इसमें दिए गए हैं प्रश्न कि उपयुक्त अनुच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें हमारा पहला प्रश्न है कि राजा के अधार्मिक होने का क्या प्रभाव पड़ा। राजा के अधार्मिक होने से सारा राष्ट्र ओज रहित हो जाता है। अनुच्छेद से विशेषण शब्दों को छांट कर लिखना है। विशेषण वो होते हैं जो जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। अब जैसे इसमें पके पके गोदे था ना, तो गोदे की विशेषता बताई गई है। पके, बड़े कड़वे, श्रेष्ठ, टेढ़े, क्योंकि मार्ग की विशेषता बताई गई है, टेढ़े मार्ग, नीरस और कड़वी। इसके बाद है अनुच्छेद में ओज रहित शब्द आया है, रहित लगाकर अन्य शब्द बनाइए और उनके अर्थ लिखिए। जैसे इसमें स्वाद है, उसमें रहित लगा तो स्वाद रहित यानी बिना स्वाद के। ओज है, ओज रहित बिना ओज के। न्याय है, इसमें रहित लगेगा तो न्याय रहित यानी बिना न्याय के। इसके बाद इसमें अगला प्रश्न दिया गया है कि अगर आपका कक्षा नायक यानी मॉनिटर अनुशासन प्रिय हो तो कक्षा के बच्चों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, अपने शब्दों में लिखिए। तो इसका उत्तर मैंने लिखने का प्रयास किया है, अगर आपको कुछ और सही लगे तो आप वो भी लिख सकते हैं।
अगर कक्षा नायक या मॉनिटर अनुशासन प्रिय हो तो कक्षा के बच्चों पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और वे भी अनुशासन प्रिय बनेंगे। तो साथियों, ये था हमारा कार्यपत्रक एक। अब हम इसी पाठ का देखते हैं कार्यपत्रक दो। दिए गए रिक्त स्थानों में उचित अवयव भरिए। इसमें चार हमको अवयव दिए गए हैं। पहला है, डैश मुझसे और नहीं सहा जाता, तो इसमें आएगा हाय। डैश मैं ठीक, मैं समझ गया, इसमें आएगा ठीक। तुम्हारी टीम जीत गई, इसमें आएगा शाबाश। डैश ऐसे देशद्रोही को सम्मान, इसमें आएगा धिक्कार। इसके बाद इसमें अंताक्षरी दी गई है, शब्द दिए गए हैं, इसमें अंताक्षरी को आगे बढ़ाना है। इसको तो बच्चे सब अपने आप ही कर सकते हैं, वैसे मैंने ही कर दी है। जैसे जनपद है, द से ख़त्म हुआ दरोगा, ग से गाय, य य से यज्ञ, फिर ग से ज्ञानी, फिर ऐसे नीरस, सरल, लड़का, कार, रथ, थर्मस, सपेरा, राजा, जहाज, जोकर, रंग, कमजोर, रजत, तमाशा, शहतूत। इसी प्रकार अगला शब्द दिया गया है बंदर, इसमें रजनीश, शाम, महान, नौकर, रेखा, खरगोश, शनिवार, रुकना, नाक, काम, मौका, काजल, लोटा, टमाटर, रोटी, टहलना, नाराज। आप इसमें कोई भी जो आपको ठीक लगे वो शब्द लिख सकते हैं। गुड़हल, इसमें लड़का, कमज़ोर, रोज, जासूस, सपेरा, रानी, नीरस, सोना, नाला, लाठी, ठोकर, रुमाल, लड़की, कमल, लट्टू, टोकरी, रिवाज। इसके बाद है पानी, निशान, नौकरी, रास्ता, तरबूज, जलेबी, बरसात, ताला, लकड़ी, डमरू, रजाई, ईख, खामोश, शलजम, मसीहा, हार, रीठा और ठठेरा। तो यहाँ पे हमारा ये कार्यपत्रक दो भी समाप्त हो गया। अब हम देखते हैं कार्यपत्रक तीन। कार्यपत्रक तीन में रिक्त स्थानों में विलोम शब्द लिखना है। देखते हैं, शिक्षित का अशिक्षित, सरल का कठिन, नीरस सरस, दुर्गम सुगम, धार्मिक अधार्मिक, हर्ष शोक। तो यहाँ हमारा तीसरा कार्यपत्रक भी खत्म हो गया। साथियों, अब हम चलते हैं चौथे कार्यपत्रक की ओर। दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द लिखने हैं। सूर्य, सूर्य का दिनकर, नदी, नदी का सरिता, राजा, नृप, कमल, पंकज, मार्ग, रास्ता। फिर है इसका अंतिम कार्यपत्रक, इसमें विलोम शब्दों का मिलान करना है। आस्तिक का नास्तिक, हिंसा अहिंसा, शिक्षित अशिक्षित, आयात निर्यात, स्वाधीन पराधीन, सरल कठिन, लाभ हानि, सुपुत्र कुपुत्र, आकाश पाताल, अनुज अग्रज।
इसके बाद इसमें नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्दों को उनके सामने लिखना है। क्रोध, प्रेम, आदर, अनादर, अमृत, विष, अच्छा, बुरा, अपना, पराया, आहार, निराहार, हानि, लाभ, मान, अपमान, जन्म, मृत्यु, दुर्गम, सुगम, उदार, अनुदार, गुण और अवगुण। तो साथियों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कार्यपुस्तिका के नए कार्यपत्रक के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार।